Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं athletics के ट्रैक इवेंट से रिलेटेड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम्स में हर बार पूछे जाते हैं उनको बता रही हूँ। दोस्तों, इससे पहले मैं चार पांच वीडियो बना चुकी हूँ जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट वीडियोज है athletics से रिलेटेड। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, एक भी क्वेश्चन मिस मत कीजिएगा। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। एंड हंड्रेड हंड्रेड से ज़्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर के बनाए गए हैं क्वेश्चन पर एंड चैप्टर वाइज MCQs भी बनाए गए हैं, तो सभी वीडियोज को आप ध्यानपूर्वक देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन है दोस्तों कि लंबी दूरी की दौड़ व मैराथन दौड़ों की लंबाई किस विधि से मापी जाती है? तो यह कैलिब्रेटेड बाईसाइकिल मेथड से मापी जाती है। नेक्स्ट है, पुरुषों की क्रॉस कंट्री की दौड़ कितने किलोमीटर की होती है? तो यह 12 किलोमीटर की होती है। एंड नेक्स्ट है, महिलाओं की क्रॉस कंट्री की दौड़ कितनी दूरी होती है? तो यह 8 किलोमीटर की होती है, यानी पुरुषों की 12 किलोमीटर, महिलाओं की दस आठ किलोमीटर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रॉस कंट्री दौड़ की कितनी दूरी डामर वाली यानी तारकोल रोड पर ज्यादा से ज्यादा रखी जाती है? तो यह कुल दूरी का 20% रखा जाता है। नेक्स्ट है, क्रॉस कंट्री की दौड़ अगर लूप यानी कि सर्किल में दौड़ाई जा रही हो तो लूप की लंबाई कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो यह 1750 से 2000 मीटर होनी चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों, ट्रैक एंड फील्ड खेल को तकनीकी रूप से क्या कहा जाता है? तो इसको तकनीकी रूप से ट्रैक एंड फील्ड athletics कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, IAAF का पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है international association of athletic federation, यानी विश्व athletics संघ। दोस्तों, जिसकी इसकी स्थापना 1912 में हुआ था और इसका मुख्यालय 1912 में स्टॉकहोम स्वीडन था, बट उन्नीस सौ तिरानवे से इसको मोनाको देश में स्थानांतरित कर दिया गया है। जैसा कि दोस्तों IAAF का दिसंबर 2019 में नाम बदलकर वर्ल्ड एथलेटिक यानी WA कर दिया गया है। नेक्स्ट दोस्तों, एथलेटिक का क्या अर्थ है? इसका अर्थ है ट्रैक एंड फील्ड तथा road running and race walking, cross country, mountain running. तो यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ए एंड बी दोनों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कि किस track events में खिलाड़ियों को प्रतियोगिता के दौरान पानी या पानी का स्पंज दिया जाता है? तो 5000 मीटर या इससे ऊपर की जो भी दौड़ें होती हैं सभी में पानी या पानी का स्पंज दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर 10,000 मीटर दौड़ में एक एथलीट गलत स्टार्ट यानी फॉल्स स्टार्ट लेता है तो निर्णय क्या होगा? तो निर्णय होगा डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, क्योंकि पहले जो होता था कि एक खिलाड़ी गलत स्टार्ट लेता था तो फिर जब दूसरा स्टार्ट लेता था तो डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता था, लेकिन अब प्रथम फाउल ही अंतिम फाउल होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, डिकेथलॉन या हेप्टाथलॉन की दौड़ों में एथलीट फॉल्स स्टार्ट लेता है तो निर्णय क्या होगा? तो इसमें एक और मौका दिया जाएगा, गिवन वन चांस, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों जो डिकेथलॉन हेप्टाथलॉन है इसमें एक और चांस दिया जाता है फॉल्स होने पर, जबकि दौड़ों में नहीं दिया जाता है। एंड दूसरी बार कोई भी खिलाड़ी गलत स्टार्ट यानी फॉल्स स्टार्ट लेता है तो उसे डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, 100 मीटर की फर्राटा दौड़ में अगर कोई धावक गलत स्टार्ट यानी फॉल्स स्टार्ट लेता है तो उस धावक को डिस्क्वालीफाई करने के लिए क्या सिग्नल दिया जाता है? तो उसको उसके आगे लाल प्लस काला कार्ड दिखाया जाता है और ये कार्ड जो है विकर्ण में आधा काला व आधा लाल होता है। नेक्स्ट है, संयुक्त स्पर्धा में अगर धावक पहला गलत स्टार्ट यानी फॉल्स स्टार्ट लेता है तो उसे कैसे इंगित किया जाएगा? तो उसको पीला प्लस काला कार्ड दिखाया जाता है। ये भी कार्ड जो है विकर्ण में आधा काला व आधा पीला होता है। नेक्स्ट दोस्तों, संयुक्त स्पर्धा में एक गलत स्टार्ट यानी फॉल्स स्टार्ट लेने के पश्चात कोई दूसरा धावक गलत स्टार्ट करता है तो निर्णय क्या होगा? अब इसको दोबारा कर दिया दूसरा खिलाड़ी तो इसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक है। और ये कार्ड विकर्ण में आधा पीला व आधा लाल होता है चेतावनी के लिए दोबारा डिस्क्वालीफाई करने पर। नेक्स्ट है दोस्तों, 100 मीटर 200 मीटर की दौड़ में धावक ए गलत स्टार्ट लेता है और धावक सी उसके पीछे उसको देखकर भी गलत स्टार्ट लेता है तो निर्णय क्या होगा? तो निर्णय होगा दोस्तों कि ए को डिस्क्वालीफाई तथा सी को हरा कार्ड दिखाया जाएगा और स्टार्टर के विवेक पर निर्णय लिया जाएगा। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, C and B and C दोनों। नेक्स्ट दोस्तों, अगर किसी दौड़ में गलत स्टार्ट होती है तो उसका सिग्नल कैसे दिया जाएगा? तो स्टार्टर या रिकॉलर द्वारा दोबारा फायर किया जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों, किसी देश के खिलाड़ी द्वारा कॉल रूम में रिपोर्ट न करने पर क्या निर्णय लिया जाएगा? तो उस दौड़ में भाग लेने पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों, स्टेडियम के बाहर जो दौड़ आयोजित की जाती है उनका स्टार्ट लाइन की मोटाई ज्यादा से ज्यादा कितनी होती है? तो 30 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है, निम्न में से 200 मीटर तथा 400 मीटर के दौड़ के लिए कौन सा गलत है? ऑप्शन है क्राउच स्टार्ट लेनी चाहिए। तो दोस्तों 100, 200, 400 मीटर में क्राउच स्टार्ट होता है, जिसमें bunch bullet start, elongated start, medium start होता है। एंड बी ऑप्शन है स्टार्टिंग ब्लॉक का प्रयोग, तो क्राउच स्टार्ट में स्टार्टिंग ब्लॉक का प्रयोग होता है। सी है लेन का प्रतिबंध नहीं होगा। डी है स्ट्रैगर दिया जाएगा, तो स्ट्रैगर दोस्तों 100, 200, 400 मीटर में दिया जाता है, तो यहाँ ऑप्शन नंबर सी गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, क्राउच स्टार्ट लेते समय धावक के हाथ जमीन पर कहाँ होने चाहिए? तो जब हम क्राउच स्टार्ट लेते हैं दोस्तों तो हमारा पैर दोनों क्राउच पर होता है, स्टार्टिंग ब्लॉक पर होता है, और जो मेरे दोनों हाथ होते हैं आपके वो स्टार्टिंग लाइन के पीछे होते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये था आपके 15 से 16 क्वेश्चंस जो वेरी इंपॉर्टेंट थे आपके एग्जाम्स के लिए। नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के भी क्वेश्चन होंगे। अभी एक से दो क्वेश्चंस वीडियोज आपके athletics के होंगे, उसके बाद सभी खेलों से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए, और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको न्यू वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।